लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें सब्सक्राइब करें यह लापको, बस बस अब चलो, लिबरेरी बंद अरे भाई, बंद क्यों अभी से? अरे बाबा, सर की स्पीच? समझ गए ना, क्यों बंद हो रही है येस, येस ओ माई गो, आरे देख आचलो, लेट्स गो अगर आप मेरी बात तो सुनिये? नहीं, कभी नहीं अरे हम क्या टेमो के रिश्टी के बात करेंगे अरे खोली मारो यार चलो, चलो, निर्वेजी को नहीं सुनना है क्या आचलो, लेट्स गो अरे जल्दी चल, निर्वेजी साब का भाशन शुरू हो गया है पिछले साथ दिनों से चले आ रहे इस समिनार में बड़ी-बड़ी हस्तियों ने अपने विचार रखे हैं मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि बुढ़ापे की अवस्था एक बढ़ाव है और यूवावस्था एक बहाव कुछ लोगोंने युवकों पर अपने विचारों के जोरदार उसे मारे हैं जैसे मैं वित्रा जी का जिक्त करूंगा, आपने बड़े वजन के साथ कहा के आज के युवक, पद्दिमाः, मर्यादाहीन, उन्मादी और नजाने क्या-क्या है। शायद वित्रा जी खवा है अपने लड़कों से और अपना घुस्सा सारे हिंदुस्ताहिं के युवकों पर उंडेल रहे हैं। वो ये क्यों भूल जाते हैं, के हर पुरानी पीड़ी कभी न कभी नई पीड़ी रह चुकी है। इस पर एक शेहर याद आया, पुरानी रोशनी में और नई में फर्क इतना है, उसे कश्टी नहीं मिलती, इसे साहिल नहीं मिलता। एक बात तो साहस के साथ मैं कहूंगा, के बहाव भटक सकता है, बहक सकता है, तिशाहीन हो सकता है, लेकिन बहाव ही कुछ बदल सकता है, करंती ला सकता है, बढ़ाव नहीं। ज्यादा, ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है, मैंने बदलने की बात की है, लेकिन जो बदलेगा, वो पहले से अच्छा होगा, या ज्यादा खराब हो जाएगा, ये मैंने नहीं का। ये सच है कि उम्र का नशा हमें उनमादी बना देता है, और फिर होता क्या है, हम निकलते हैं किसी मसले का हल ढूनने, और हाथ आता है एक नया मसला। आज हर बात पे हरताल, मोर्चे, घिराओ, तोरफोर, नहीं, ये बात हर एक युवक पर लागू नहीं होती, लेकिन कुछ लड़के संजय गुपता जैसे होते हैं, ये संजय गुपता, जो अपने साथ और दस बीस लड़कों को जोड़ लेते हैं, यूनियन की बैठक होती लाइबरेडी में नया फर्निचर आना चाहिए, नई किताबे आनी चाहिए, तो क्या करना है, चलो लाइबरेडी को ही तोड़ देते हैं, और इस तोड़ फोड में चपरासी मन्शाराम का सर फट जाता है, नया फर्निचर नहीं आए, नई किताबे नहीं आए, हाँ, मन्श हाँ उस तरह, यहां अंकुष्ट चाहिए, यहां सोचने में ठहराव चाहिए, यहां हर कदम उठाने से पहले उसके परणाम दुष्परणाम की समझ चाहिए लेकिन आज जुरूरत है पिता और दादा को बेटे और पोते को समझने की, उनसे चिलने की नहीं दादाओं की भी एक बड़ी समस्या है, वो अपनी बात दादागीरी से मनवाना चाहते हैं और हर बात पे अपनी उम्र और अपने तजुर्बे का रोब जारते हैं मुझे बच्पन में सीटी बजाने का बड़ा शौक था और मेरे दादाजी जो थे, वो मेरी सीटी से बहुत चड़ते, अक्सर मुझे भड़क जाया करते थे तो एक दिन मैंने भी ताव में आके कह दिया कि देखिये दादाजी, मेरी सीटी आपके खराटों से ज्यादा खतरनाक तो नहीं है, जिन्हें मैं रात भर परदाश करता रहता हूँ और दो दिन तक बातचीत बन वो मुझे अपने पास ही सुलाया करते थे, लेकिन जैसे ही उनकी आँख लगती, मैं खिसक ले था मां के पास सुबह जब मेरी आँख खुलती, मैं वापस उन्हीं के बिस्तर पे होता एक अलग ही रिष्टा बन गया था दादाजी के साथ उनके ना रहने के बाद, जो कमी खटकी मुझे है, वो मैं कहने सकते हैं उनकी डांट, उनका प्यार, उनका खुस्सा बहुत यादा है सच तो ये है, कि हम पिता और दादाजी की छाया से कट नहीं सकते हमारा आधार तो यहीं से शुरू होता है हमें जिन्दगी में लड़ने और जूजने की क्षमता यहीं से मिलती है आखिर में मैं यहीं कहूंगा कि पुरानी पीडी के पास तजुर्बे और अनुभव की आँखें हैं लेकिन जोश और उमंग के पाव नहीं हैं और नई पीडी के पास जोश और उमंग के पाओं हैं, लेकिन तजुर्बे और अनुभव की आखे नहीं हैं। अगर ये दोनों चीजें एक हो जाएं, तो ही पुरानी रोशनी की कश्टी में बैठ कर, नई रोशनी अपनी मन्जिल तक पहुच सकती है। अगर निर्वेस अगर निर्वेस, तरेक शेर हो जाएं। अपना अलग एक नया इतिहास पैदा कर, मांगने से जिन्दगी कब मिलती है, दोस्त, अपने हर गदम में एक नया विश्वास पैदा कर। सारी एश्वेंस और उने कितर से आपको भूएं। कर्वार बार शहर भूए करें करता है कर दो ने ही डाइव पिंगे अपने करें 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 पीजिए टार्ड बार्ड एफ करें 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 चुटेज़ व्यूंग आपकी स्पीच बहाद अच्छी लगी सर् तैंक यू तैंक यू वेरी मच्च बड़ा मज़ा है सारापका सावा सेरवला शेर बड़ा जबरदा सर के विचार स्वामी विवेका नंजी से कितने मिलते हैं बिल्कुल सही कहा तुम्हे अरे धकर यहाँ तु, तु यहाँ बंबई में कैसे? वो क्या है कि तुमने अपनी स्वीच में बाकी सब का शिकर किया? सर्फ मैं ही रह गया था, तो मैं आ गया? वैसे तो ट्रांसफर के नाम पे बुखार आ जाता है लेकिन जब मुझे पता चला कि अपने यार के शहर में जा रहा हो तो बस चल दिया तो फिर तुझे आया हुए कितने दिन हुए? बस कल राती तो आया हूँ घर क्यों नहीं आया? अरे यार ठिकाना जमाने में लगा हुआ था मेरे एक रिष्चतार का घर यहां खाली पड़ा हुआ बस वहीं डेरा जमा दिया हमने अकेले आदमी के लिए पूरे घर की क्या जरूरत है? मेरे साथ क्यों आ जाता? तेरी दीदी बहुत नाराज होगी, हां बता रहा हूँ मैं मना लूँगा उसे अरे हां कनिया ने फिर प्रॉब्लम तो नहीं खड़ी की? नहीं अभी तक तो नहीं और बताओ हमारी गुडिया केसी है अब चलो घर चल के देख लो कौन कैसा है और विजय क्या कर रहा है? कोई भी आदमी पढ़ाई करने के बाद क्या करता है नौकरी? नौकरी नहीं, नौकरी की तलाश हां, अफ़कोर्स मारा लेर यार आनो, तोलो बता है ऐयो चश्मा घर भूलाए हो, देखता नहीं है? लंगूर कहे का? माप कहना जी, मैं नजर नीचे नहीं पड़ी थी यहां, यह बिलकुल ठीक कह रहा है हमने भी आपको नहीं देखा ओ जी, जाने दीजे, जाने दीजे मगर तुम लोग तीनों यहां लड़कियों के कैम में क्या कर रहे हो? हम लोग पिकनिक बना रहा है, जी आप लोग भी पिकनिक बना रहा है बड़ी खुशिक बात है, हम कहीं और चल जाते है वाह, क्या भूलापन है, क्या भूलापन है तुम लोग तिनों जन बुचकर यहाए हो पड़ मैं बोलू ऐसा नहीं है जी हाँ, बिक्ति ऐसा नहीं है बत्तमीज, तुमने छुआ मुझे कॉमल, मौहिमी, रिटू, प्रिया पड़ आप क्या के रहे जी, मैने पकरता ना, तुम आप गिर जाती शादो नहीं, इतने सुंदर हतों से ऐसे काम नहीं किया जाते है विजे, तुम यहाँ, यह तो बहुत अच्छा हुआ, अब और भी मताएगा पित्निक का हाँ, हाँ, तुम क्या लाए हो खाने को, हम तो बोगल, होट डोग, जुफकर हमेशा खाने की बात हनी, यह विजे है, हमारे कॉलिज का एक स्टूडेंट कॉलिज का नमबर वन और विजे, यह हनी है हनी, नाम जैसी मिठाज मिजाज में नहीं है शायद तालीम में प्यार महबत की कमी रह गई थी इसलिए नफरत बाठती फिर रही हैं आप वैसे इनका नाम हनी नहीं नाक फनी होना चाहिए था विजे, तुम्हारा भी जवाब नहीं हनी, गुस्सा थूप दो अब हमसे मिलके डांस करेंगे विजे भी बहुत अच्छा डांसर है मैं तो तयार हूँ, अगर यह मेरा साथ दें तब डांस? और तुम्हारे साथ इल्ले इले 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 काल पुला भी जैसे तेरे जैसे कावल किले इले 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 कोई निशनी दे जा ओ जाने वाली कोई निशनी दे जा ओ जाने वाली कुछ और नहीं तो दे जा प्यार भरी गाली कुछ और नहीं तो दे जा प्यार भरी गाई अच्छे नहीं लग तेरे मुझे तेरे होट थिले सिले किले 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 इले किले हुआ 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 है हम, आपकी डिगरी और सार्टिफिकेट्स देखे है मैंने कोई सफारिश है जी नहीं फिर ये नौकरी आपको नहीं मिल सकती देखिये मुझे नौकरी की बहुत ज़रूरत है आप वक्त क्यों खराब कर रहे है मेरा मिस जूली, यस मडम शर्मा जी का लड़का बहर आया है क्या हम बुला उसे अंदर जी अच्छा रहने दो उसे बुलाने की ज़रूरत नहीं है उसे कह दो उसे जॉब मिल गया है कल से काम पर आ जाए जिस मडम और इन्हे एक गलास ठंडा पानी दे दो जी देखिए यह आप ठीक नहीं कर रही है आप जानती है कि मैं यह जॉब डिजर्व करता हूँ फिर भी पानी ली जी मैं यह आपको नौकरी देती हूँ मंगर तुमके एक रिशुवत देने पड़ेगी अच्छा वो तुमें साथ लाया हूँ आपकी नौकरी पक्टी कैसी नौकरी दे दी आपने इसे यह बड़ा निकमा आदमी है दाजी हलो पेटा क्या चल रहा है भाईया कल इंटव्यू है ना उसी के रिएसल चल दी है पूरवा भ्यास तुम सीरिसली नौकरी दून रहा है क्या भाईया आप भी मजा करते हैं अखबार में वेकंसी की कॉलम देखते देखते मेरी आखे ठक गई है इसी लिए नौकरी नहीं मिल रही है तुम्हें देखो जिंदगी में नौकरी और शादी के बारे में कभी सीरिस नहीं होना चाहिए मेरे खयाल सी ये दोनों चीजें सुनिश्चित है रोजी रोटी के लिए ओफिस के किसी कॉने में एक टेबल और सिंदगी में प्यार महबबत के लिए एक बीवी क्यों, बात है के निक? बात है जागी यह लो कुछ करते है यार क्या विजय कैसा है? गुला, लगता है तेरी बाड़ी बाई तेरफ जादा जुकी हुई है अच्छा, मालूम ने सीधा करने का है का? चलना यार, चल बर्जू आये, आये धन्य भाग हमारे, जो आप हमारे बीच पधारे शंकर, देखता क्या है राम कसम ग्रहक तो भगवान का रूप होते हैं इनकी आरती उतार सुना ने क्या? सेट क्या बोला? फटा-फट आरती उतार हमारे ए फोकट मंजले के कप्तान ये तेरा उधार खाता अब यहां नहीं चलेगा अब यहां सिर्फ रोकडा चलेगा आयो अन्ना ये तो हमेशे के लिए बारिज जाना रहे हमारा कंट्री तेरे को बहुत जेल चुका है क्या? और तु अरे यार क्या नाम है तेरा यार? मांगीलाल पूरा नाम बोलना मांगीलाल घणेपन पाने नाम के आगे तो बापु का नाम लगाते है वो मेरे बापु का नाम है वो जिन्दा है क्या? नहीं स्वर्गवास हो गया उनका तो इन कलाकारों के रंग में रंग कर शांती पहुचा रहे उनकी आत्मा को अरे घणेपन आगे का भी कुछ सोचा है के नहीं? हाँ सोचा है क्या? अभी तो बापु का गणा माल पड़ा है और बाद में जब मेरा बेटा पेटा होगा तो वो कमा के खिलाएगा वाँ, वाँ, क्या उच्च विचार है बाभु बाई, मैं एक फोन कर लेता हूँ खबरदार, अगर मेरे फोन को हाथ लगाया तो लड़कियों से चक्कर चलाता है वो भी मेरे फोन से फोकट में अरे बाभु भाई, अगर इसका कोई चक्कर चल गया तो फाइदा भी तो आपी का होने वाला है फाइदा? मेरा? कैसे? यह एक ऐसी लड़की से शादी करना चाता है, जो नौकरी करती हो, माल लाती हो अगर इसकी कड़की दूर हो गई तो आपका भी हिसाब कर देगा न पाण, इस्त्री की कमाई खाना तो पाप है विजय अरे घड़े पर्ण, स्त्री की कमाई खाना पाप है, बीवी की नहीं तु जा, फोन कर, जा, निकल जागी यार बबु वे अब फोन करो, फोन करो, शादी करो, और मेरा हिसाब चुकता करो जाओ, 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 फोन करो और सुन, अगर कुछ बात आगे बढ़े न, तो दो अजार रुबए एडवांस ले ले, बाबु भाई का हिसाब कर देते हैं आ, वा, क्या आइडिया है, अरे, तुम लोग को इंटेलिजेंटो में शुरू सही मानता था अच्छा, बोलो, तुम लोग क्या-क्या खाओगे, अरे बेटर आओ, इदार आओ, ये लोग जो महांगे ही में दो, आओ, चलो इंस्पक्टर भाटकर बोल रहा हूँ देखे, मैं, मैं भर दिसाई, दिसाई इंटेनेशनल कंपणी, 36 लिंकी कोड़ तो बोल रहा हूँ की एंटेने दो, हूम लोग यही बर है, ओके. वारी! बारी सरे! प्रृश झाष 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 झाषन झाषन मुझ झाषन झाषन दाओ, लेकागा, लेकागा आ, लेकागा, लेकागा, लेकागा विजो, विजो, शोड़, भाया, इस वोड़े आपने आथ उठायाए से एकलड़े आ, लेकागा खूजो गया, सब आपे खूजो गया बाइया, क्या हुआ? कुछ नहीं, चल्द तिरो रही है सुबन, मेरी घड़ी और कोट कहा है? अभी लाती हूँ बाइया सुमन, सुमन, बुलाना बन कर दो अब थोड़ी ही दिनों में भ्याकर चली जाएगी अब दिनी कितनी बागी रह गए आपी भाबी बाइया मैं तो भूली जाता हूँ, यह तो हमें छोड़ के चली जाने वाली है अच्छा आप रोने मत लग ना, ले जाओ इसे स्कूल अच्छा, चलिए आप बात किजी इससे नहीं, मैं बिलकुल बात नहीं करूँगा यह मेरी बात नहीं मानती, बहुत जिद्धी हो गई है ठीक है, चलो बुआ अब बड़े भाया, बोल दीजे न, प्लीज नहीं, मैं इससे बिलकुल नहीं बोलूँगा हाँ, एक पपी जरूर ले सकता हूँ बाई बाई पपा, बाई बाई माम मेरी बाई बाई यह चोटे मियां कहां चले गए सुबह सुबह कल कह रहे थे प्रेशान की भाई को एडमेशन दिलाना हूँ चा दिखता नहीं है क्या, इडियट ए मैडम, गलती मेरी नहीं, आप की है कमाल है, खुद देखती किदर है और चलती किदर है मैं जानती हूँ यह हरकत तुमने जान बुशकर की है वैसे था तो इतिफाक, लेकिन मज़ा आ गया क्यों, धक्के से हिल गई ना मैडम, इस टककर के लिए थोड़ी बहुत कुसूर वार आपकी जवानी है जिसने आपके चाल में नशा पैदा कर दिया है और थोड़ा बहुत कसूर आपके इन जूतों का भी है इस तरह क्या घूर रहे हो संभालिए, संभालिए ये लड़किया उची हील पहन कर जमीन से उठने की बजाए क्यारक्टर से उठना क्यों नहीं चाहती पतानी क्या समझता है अपने आपको क्या हुआ हनी, किसकी बात कर रही है तू है, लंगूर, छोड़ ना तू क्या लेगी, समूसे वहां जटाए मैं तो डोसा लूँगी सुनो, डोसा लेआओ और दोसा के पहले समूसे ले आओ जल्दी, जल्दी क्या हुआ, कोछ सीरियस बात है क्या क्या हुआ ऐसे चीस क्या है क्यों, कोई नोक्र्वाकई वाकरी डूने के नहीं आपको शायद कंपनी की ज़रूरत है एक कॉफी आप हमारे साथ पी लीजिए अपनी ये अदा आप किसी और लड़की को जाके दिखाईए उठिए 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 कंबख्त दिल को कोई जची ही नहीं जिस दिन से आपकी ये सूरत देखी है क्यों भई पुरुशोकर पुरिशार्ट की पुंगी बजा रहे हो एक अबला नारी को सता रहे हो तुम्हें बीश्वे पढ़नी की कोई ज़रूरत नहीं है इन्होंने मेरे साथ बत्ते मीजी की है इन्ही सबक भी मैं ही सिखाऊंगे सूरत तो तुम्हें पहले ही जज गए थी मिजास कैसे लगा अबला नारी आज की अबला नारी तुम जैसो का तबला वजाना खूब जानती है अब बहुत तीखी है वह यह नेरा एडमिशन तेरा एडमिशन हो गया है और कल से तुझे कॉलेज होड़ने भी मैं ही आऊंगा झाल झाल कि नमस्ते क्यों बात है कि नहीं मेरी भाण जी में वैसे हनी यहां की सबसे टॉप स्टूडेंट है बहुत तीज़ी से पिक अप किया है इसने वैसा ही पिक अप हनी की मामी कभी था मेरा मतलब है संगीत और नृत में जगड़े में उसका बहुत पिक अप बड़ी जल्दी कुछ से हो जाती थी मामा जी इधर से गुजर रहा था तो सोचा तुझे देखता चली हलो अनी तुम डांच भी सिखती हो कमाले कभी बताया नहीं वे तू मेरी बती जी है तु बेटा हलो बोलो हलो एक्टी कितनी फ्यारी बत्ची है सर मैं विजे सकसना मैं भगवान दाथ हनी का मामा ओ मामा जी आपसे मिलकर बहुत खुछी हो तो तो होगी मामा जी आप चलिए अरे थेर तो तुने वीजे के बारे में कभी बताया नहीं इतना अच्छा दोस्ते तुम्हारा अच्छा हमारी कोई दोस्ती नहीं अच्छा तो कड़ी उबल गई हम छोटों का यही प्रॉब्लम है बड़े बूड़ों को अंधेरे में नहीं रखना चाह है जो सच है वो सच है और फिर मामा जी से क्या चुपाना क्यों मामा जी वा बड़ी अच्छी बात करिये तुम्हें ऐसे विचार ऐसा यूवक आज की यूग में वा बेटी मुझे तेरी पसंद पसंद आई आउच भावी तेरे देवर ने आज तीर मार लिया है तु जल्दी से उसे शाबाशी दे यह तुने तेरे लिए एक सुन्दर-सुन्दर आहा प्यारी-प्यारी आहा बहू का इंतिजाम कर दिया है पैकॉप लेकिन हेकॉण हेकॉण मतलब लड़की है ए अरही बाबा लड़की ए लिकिन हेकॉण फ्रक्षτο से बढ़ी प्रोडुक्ड जैसे किसी प्रोडुक्ड पर होता है ISI एलमाक ये है आलकड ये है reins विलू माक, नारंगी सा रंग, नेमू जैसी सनसनाती ताजगी, ला ला, ला ला, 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 पर जब चैसी थी की, उसकी थोड़ी गडबड है, लेकिन मैं उसको लाइन पर ले आउँगा, रापया, प्रभर के रोम में, चलता हूं, पावला हो गया पाखल के लिगा बही आज कल शेहर का मौसम कुछ बदला सा नहीं लगता आपको आपको नहीं लगता कुछ चेंज यह क्या हो गया है दूप में तपन तो है लेकिन थोड़ी थंडक लिये हुए सुबह कुछ ज्यादा खिली-खिली श्याम कुछ ज्यादा मु ये रातें, ये मौसम, नदी का किनारा, ये चंचल, हवा... क्या हो गया इसे? ऐसी हालत तो तभी होती है जब... तू मेरे को बहुत अच्छे लगती है, शोजा, तुटूर होती है, तुभी बहुत अच्छे लगती है, शोजा पूछ मैंने तेरी पप्पी क्यो ली? विजे, हाई विजे, आ मैं तुमें छोड़ देती हूँ आना ये आद सूरज काल से निकला अरे, यहाँ हो, मेरे पास बैठो बहुत तेल्स हो तुम आखिर तुमने दिवाना बना ही डाला मुझे आज के मुलाकात मेरी स्किम में ही नहीं थी अरे हनी, तुम विजे के साथ? आकिर तुझे वो हो ही गया मुझे मालूम था कि एक दिन वो होना ही था अच्छा, तुझे मालूम था? तो बस समझ ले, हो गई मुहपत वाव, तो अब एक आइस क्रीम की बाती हो जाए याव! एक दिन तो होनी थी महपत हो गई, हो गई चैन मेरा खोना था, नींद मेरी खोनी थी, खो गई, खो गई, खो गई एक दिन तो होनी थी क्यामत हो गई, हो गई चैन मेरा खोना था, नींद मेरी खोनी थी, खो गई, खो गई, खो गई एक दिन तो होनी थी महपत हो गई, हो गई कर सिसा खो गई मैंने भी रोका, तुमने भी रोका मैंने भी रोका, तुमने भी रोका पर ये जवानी दे गई धोका आया हवा का एक ऐसा जोगा, एक ऐसा जोगा ना ना तरते ये शरारत हो गई, हो गई एक दिन तो होने भी महाबत हो गई, हो गई मैंने भी महाबत हो गई जीना है मुश्किल, मरना है मुश्किल देना नहीं था पर दे दिया दिन दिन दे के हम ता दिवाने हुए, दिवाने हुए पुछो ना हमसे जो हालत हो गई, हो गई एक दिन तो होने भी महाबत हो गई, हो गई एक दो हो गई एक देना नहीं एक दो ही एक देना हो गई एक दो ते एक दो में होटों पिला आखी आखों में हाची होटों पिला आखी आखों में हाची जुल्खों के जैसे मैं परेशां थी इस दिल के हाँखों मुश्किल में जाँ थी मुश्किल में जाँ थी दिल दे दिया तो बस फुलसत हो गई हो गई एक दिन तो होनी थी महाबट हो गई हो गई चैन मेरा खोना था दीन मेरी खोनी थी खोरा गई खो गई खो गई एक दिन तो होनी थी महाबट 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 ए तेरी आजिंपे गल रही है संभाली अपने आपको विजय सहाब अरे तुम लोग इतना शर्मायल अजय से क्यों बैठे हो खुदी तो मिलना चाहरे थे ये प्रशांत तंभी ये घनेपन वैसे इसका नाम मागी लाल है लेकिन हमने इसका नाम घनेपन रखा हुआ है घनेपन मुझे क्यों बता रहे है वो क्या है कि आपको मेरे बारे में सब कुछ पता चल जाना चाहिए इसलिए क्यों आप मुझे अपने बारे में सब कुछ क्यों बता देना चाहते है हनी हम एक दूसरे से प्यार करते हैं और कल को हमारी शादी शादी अरे हनी, तु हस क्यों रही है? Mr. Vijay, पहले तो आप ये गलत फैमी दूर कर लीज़े, कि मैं आपसे मुहबत करती हूँ हनी? जी हनी, क्या कह रही है तु? आज ही तो तुने हम सब के सामने वो सब नाटक था यही बताने के लिए तो मैंने तुम सब लोगों को यह बुलाया है क्या मजाख है ये? नहीं, ये बिल्कुल सीरियस है वो जो था, वो मजाख था वैसे तुम जैसे दिलफेक और आशिक मिजास लड़के तो पहले भी बहुत टकरा चुके हैं मैंने सोचा, एक और को ही आजमालिया जाए मुहीनी, ये लोग दिल से माला माल और दिमाग से कंगाल होते हैं ये बहुत हो गया हनी, देखो बिल्कुल ठीक ही कह रही हूँ लड़की ने एक बार मुस्कुरा के क्या देख लिया बस हो गई अपनी लोजी सीधा हाथ थामके शादी के मंदप में पहुच गए क्या रफ्तार है आपकी विजय साथ लेकिन मैं आपको एक बात बता देना चाहती हूँ कि मैं दिल ही नहीं दिमाग भी रखती हूँ आने ये बात तुम अकेले में भी कह सकती थी मगर मैं जान भूच कर सब के सामने तुम्हे नीचा दिखाना चाहती थी ताकि अगली बार किसी लड़की के सामने अपना दिल बिच्छाने से पहले तुम मुझे याद रख सको वा, क्या दरिया देने दिखाई है तुने दसका नौट और दिल के मामने में इतनी कंजूस सिख और दिल में शयद यही फर्क होता है मुझे अले भाई क्या कर रहा हम गरिबों का पैसा क्यों लूट रहो गुला पैर अठा पैसे से ये टैक्स हैब बनगा गुला डैक्स पैर हटा वरना तेरा बाया कंदा सीधा कर दूँगा ये बरसा रहा बरसा अब लानारी चाहिए जाहिए इस्पेकर साब मेरी गलती नहीं है अधे गुंडागी भी करता है इस्पेकर साब मेरी चल हानी चल पुलिस को बता देते हैं विजे की क्यों नहीं लेखी नहीं है उसने तो हमारे लिए ही हाँ अब लानारी चाहिए जाहिए हानी चल पुलिस को बता देते हैं विजे की कोई गलती नहीं है उसने तो हमारे लिए ही हाँ हाँ देखो विजे यूही एक राय दे रहा हूँ यह जी तुम्हार र्यक खने का तरीका है यह एक दिन तुम्हें किसी बड़ी परेशानी में डाल सकता है परेशानियों के डर से मैं बुजदिल नहीं बन सकता इंस्पेक्टर साहब मुझसे जो हुआ वो सही है बस अरे यार अब बहुत हो गया चल दस्रकत मार जल्दी अस बताना फुलिस स्टेशन से जितना जल्दी हो सके निकल जाना चाहिए नहीं साहब हाँ और कोशिश यह भी रहने चाहिए यहाँ दुबार आना ने पड़े थांक्यू मैं तो परेशार हो गया पताने तुझसे इतना कैसे जुड़ गया हूं मैं चल थांक्यू इंस्पेक्टर राम कसम छै घंटे हो गये पानी तक ने गया हलक के नीचे इंस्पेक्टर मैं विजय सकसेना का बड़ा भाई निर्भय सकसेना उसकी जमानत हो गई अभी अभी गया वो किसने ली जमानत उसकी यह बाबु राम के साथ आपका क्या रिष्टा है आपकी जमानत उसने क्यो ली कुछ पूछ रहा हूं मैं छोड़ी न जाने दीजे वहां उठता पैटता इसलिए लेकिन वहां उसके होटल में बैठकर आप करते क्या है सारा दिन आवारा लोगों के साथ तफरी, मौज मस्ती मैंने कभी इस बात को लेकर तुम्हें नहीं डाटा फटका रहा के कामकाज नहीं है तुम्हारे पास लेकिन काम नहीं होने का मतलब यह तो नहीं है क्या वक्त बरबाद करें अपना बे धंगे लोगों के साथ रिष्टे बनाए पर यह गुंडे मवालियों के साथ उलजने की जरूरत क्या थी तुम्हें भाईया वो लोग एक भिकारी को सता रहे थे हाँ मगर आप हैं क्या और भी तो लोग वहाँ यह सब देख रहे होंगे यह मरपीट की नौबत कैसे आई आप एरी बात तो सुखो ऐसे लोगों के साथ हमारा कोई मुकाबला नहीं जितना हो सके इनसे दूर रहना चाहिए कभी कोई ऐसनी मुश्किल मत पहना कर देना जिसकी वज़ा से मुझे किसी के सामने मदद के लिए सर जुकाना पुड़े क्योंके स्वाभिमान ही मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी पुझी है चलो, नाश्ता कर लो आओ, आओ विजू येस इंस्पेक्टर सहाब, वो विजय है विजय सक्सेना जी उनके दुजमानत हो गए ओ लेकिन गलाती तो दरसल विजय की थी ही नहीं इंस्पेक्टर सहाब वो गुंडे उस भिखारी से पैसे छीन रहे थे विजय ने तो बस उने रोका था ये बात अगर आप कलबाता देती, तो रात भर उने लौकों पे नहीं रहना पड़ता जी देख हनी, तु विजय को प्यार नहीं करती तेरी इस बात पर मैं यकीन तो नहीं कर सकती देख मोहिनी, मैं उससे प्यार नहीं करती नहीं करती, मेरे लिए तो उसके साथ एक पल भी काटना मुश्किल है मैं पुरी जिंदगी काटूंगे उसके साथ जिंदगी काटूंगी मतलब तु क्या समझती है, मैं शादी करूंगे उसके साथ मैंने तो ऐसी कोई बात की नहीं ये शादी की बात तेरे दिवाग में आई कैसे है? कैसे आई मतलब? मतलब ये, कि तु विजे के बारे में इतना तक सोचने लगी, कि सोचते सोचते शादी तक पहुंच गई? या तुने इससे भी आगी का सोच लिया है? SHUT UP! मैं तुझे अच्छी तरह से जानती हूँ, इसलिए मैंने ये सारा ब्लॉक रिजर्व कर लिया था तू क्या का क्या बोल रही है, मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है होता है, होता है, प्यार में ऐसा ही होता है, कुछ समझ में नहीं आता बस सिर्फ वही समझ में आता है देख अनी, अगर विजय कोई ऐसा वैसा लड़का होता तो मैं कभी उसकी तरफदारी नहीं करती लेकिन विजय में वो सब खुविया है जो हर लड़की अपने महभूब में ढूनती है वो तुझे बहुत प्यार करता है और तु है कि हमेशा उसका दिल दुखाती रहती है क्या? अब क्या करो बता? मुझे क्या? मुझे के हमाले की चोटी पर खड़े होकर चिलाना पड़ेगा कि विजया लाव यू लाव यू विजया कोई ज़रोत नहीं प्यार करने वाले खामूशी की आवास पहचानते हैं हाँ अगर तुम अपने गुरूर की चोटी से नीचे उतर आओ और यही बात प्यार भरे अंदास से कह दो तो काफी है ओ, तो यह सब नाटक तुम्हारा ही है तुम पास नहीं आओगे अपने अरकतों से बख्वास बंद करो, एक सच जो तुम्हारी जुबान तक आना चाता है मगर तुम्हारा घमंड उसे रोक लेता है और वो सच यह है कि तुम मुझसे प्यार करती हो देखो वीजे शाट आप, नाम मतलो मेरा तुम एक सरफेरी बतमीज और पागल लड़की हो मैंने यह आखरी कोशिश की थी अब मैं तुम्हारी तरफ पलट कर देखूंगा भी नहीं बस एक बात याद रखना मेरे बिना जिन्दगी गुजारना तुम्हारे लिए एक सजा होगी समझी मुनी, मुनी मुनी मैं तुम से प्यार करती हूँ मैं ही इकरार करती हूँ दिल क्या है जान भी ले लो मैं कब इंकार करती हूँ मैं तुम से प्यार करती हूँ मैं तुम से प्यार करती हूँ मैं ये इकरार करती हूँ मैं तुम से प्यार करती हूँ मैं ये इकरार करती हूँ दिल क्या है जान भी लिलो मैं कभी इंकार करती हूँ मैं तुम से प्यार करती हूँ मैं ये इकरार करती हूँ तुम मेरा दिवाना है आज ये मैंने जाना है तुम मेरा दिवाना है आज ये मैंने जाना है कुछ भी हो कैसे भी हो रूठा यार मनाना है रूठा यार मनाना है वादे हजार करती हूँ मैं तुम से प्यार करता हूँ मैं ये इकरार करता हूँ दिल क्या है जान भी ले लो मैं कब इंकार करता हूँ मैं तुम से प्यार करता हूँ मैं तुम से प्यार करती हूँ ये दिल है कुरबान मेरा तेरी इन ही अधाओं पे मैं मानू या ना मानू लेकिन तरी वफाओं पे मैं तुम से प्यार करता हूँ मैं तुम से प्यार करता हूँ मैं ये इकरार करती हूँ दिल क्या है चान भी ले लो मैं कब इंकार करती हूँ मैं तुम से प्यार करता हूँ मैं तुम से प्यार करती हूँ मैं तुम से प्यार करता हूँ मैं तुम से प्यार करती हूँ क्या मजाक है ये अभी इस मजाक से तुम्हे कोई खास नुकसान नहीं पाँचा है नुकसान तो आगे उठा जाओगे तुम क्या मतलब तुम अभी जिस लड़की के साथ थे उससे अपने रास्ते अलग कर लो ये इश्ग तुम्हारी सेहत के लिए ठीक नहीं है लेकिन आप ये नेक सला देने वाले होते कौन है है मुझ संभाल के बात कर जानता नहीं के साबको हाँ जानता हूँ ये इस शहर की बहुत बड़ी हस्ती है जानता हूँ जानते हो तो ये बात भी जान लो कि अगर तुमने उस लड़की से दोबारा मिलने की कोशिश की तु एक मेरेट माना कि आप इस शहर की तोप है बहुत इज़त है आपकी यहां शायद कुछ लोग आपसे यहां डरते भी होंगे लेकिन हम ज़रा प्राणी दूसरे किसम के है धंकी का अंदाज हमें पसंद नहीं पहले तो आप यह बताईए कि आपका हनी के साथ रिष्टा क्या है तेरी अवकात क्या है मुझसे इस तरह का सवाल करने की केके साथ तामन देखकर हाट डाला कीजिए फिजय सकसेना नाम है मेरा एक शरारा ही जंगल को जला देता है नादा है तू जो शोले को हावा देता है तेरे खून की तासीर भी तेरे भाई जैसी है तुझे बताना ही कि सपनों की दुनिया से निकल कर किस भयानक हकीकत का सामना करना है तुझे हाँ तुझे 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 वही हुई यह देखकर कि तुम आश हो आराम की जिन्दगी जी रही हो लेकिन मामा ने इतना माल बना कैसे लिया किसकी गर्दन पर छुरी रखी कौनसा बैंक लुटा तुम यहां आये क्यों, चले जाओ यहांसे, जाओ मैं तुझे एक बात से आगाह करने आया हूँ कि तु उस प्रफेसर के भाई के साथ अपना रिष्टा काट ले रिष्टा तो मैं तुमसे काट चुकी हूँ मुझे पर हुकम चलाने वाले तुम होते कौन हो भाई, भाई हो तेरा तू? इस शहर में रहता है तू? हाँ मुझे पता नहीं था मैं तो तेरे साय तक से हनी को दूर रखना चाहता हूँ हाँ, हाँ मौत का साया हूँ मैं जेल का भगोडा और चलात भी मगर मगर इसका भाई भी मही हूँ यह जिस लड़के से अपनी जिंदेगी किस अपने जोडने जा रही है वो मेरे दुश्मन का भाई है मेरी बहन, मेरे दुश्मन की घर की बहु बनेगी क्या हाँ, हाँ, बनेगी बहु आज तो मुझ पर अधिकाय जटाने आगय हो किस सुष्टे से मा को तुम्हारी वज़ा से कितने दुख छेलने पड़े तुम्हारी वज़ा से नचाने उनको कितनी बाहर नीचा देखना पड़ा वीवारी ने उन्हें अंदर खोकला कर दिया भाशन मतने मुझे मैं यहां सुनने नहीं समझाने आया हूँ आज के बाद दूसर रड़के से कोई वास्ता नहीं रखेगी क्यों तुम हमारी अच्छी बली जिन्दगी में दखल डालने आ गया है यह बैचारी माबापके प्यार दुलार के मिना बढ़ी हुई है इसे बेज़ान खिलोने के बिशपाल आये मैंने और जब इसके जिन्दगी में विजय है मैंने कह दिया रहा विजय से इसका खुछ रिष्टा नहीं बस और एक बाद सुन लो केके के दुश्मन के खर में शैनाई नहीं बचती अरे विजयो यह ले पूरे दो लाग है गंशाम जी के दुकान पर जाना जेवर तयार हो गये होंगे जी भावी अच्छा सुन जेवर लेके सिदा घारी आना घर की इज़त की बात है तुझे तो पता है भाईयाने कितनी मुश्किल से पैसे जुटाए है मुझे पता है भावी, चलता हूँ जल्दी आना करे, करे बे यह तो तेरे साथ बहुती बुरा हुआ रामकसम, अगर मेरी हैसे दो लाग की होती तो मैं यू उठा कर दे दे था मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा भाईया, इतने कम वक्त में रुप्यों का इंतिसाम करेंगे भी तो कहां से हाँ, यह बात भी ठीक है तुम्हारा घर भी तो किराय का है एक काम कर तू पार्टी देख, मैं यह क्लब गिर्वी रख देता हूँ नहीं बाबो भाई, तुमने इतना कैदिया काफी है तो मैं क्या करूँ, यह घर की इज़त का सवाल है अगर कही यह शादी रुख गई ना तो अनर्थ हो जाएगा पहले ही तेरे भाईया को एक अटैक पड़ चुका है एक एक रास्ता है भी जाएग काम भी नेक है और तेरा काम भी हो जाएगा बाबो भाई, मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ किसी का खून करना है बाबो भाई, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया तुमने सोचा मैं इतना नीच हूँ अरे तो मैं किसी धर्मात्मा के खून की बात नहीं करा वो नारू है ना, उसी को मरवाने की सुपार ही निकली है कुट्टी ने पांच लाग का दिमान की अपार्टिस है अपन तीन लाग में पटा सकते हैं तेरी बहन की शादी भी निपट जाएगी और मैं भी अपने छोटे बोटे कर्शे दिम्टा लूगा हाँ मगर किसी का खून? अब ज्यादा मत सोच नारू एक राक्षास है लोगों की जिंदगी से खेला पेशा है उसका मुझसे खून नहीं होगा देख जल्दी कर नारू को मारका इस शहर का उधार करेगा तु कुछ मत सोच नारू जैसे रावन के अंत के लिए हर युग में राम का जंग होता है तू राम बंचा नहीं यह मुझसे नहीं होगा होगा राम का सम जरूर होगा शादी का महूरत अगले बुद्धवार का निकला है देखिए, महताजी, शादी एक साल के लिए रोकनी पड़ेगी क्या क्या रहें आप, शादी एक साल बात करेंगे? सकसेना जी, रिष्टेदारे में हमारा मजाग बन जाएगा देखिए, वो पूरा इंतिसम था हमारे पास, लेकिन कुछ हादसा हो गया, इसलिए अब पैसे का बंदुबस्त करने के लिए मुझे थोड़ा वक्त तो चाहिए आप मेरे शराफत का नाजायस फाइदा उठा रहे हैं अगर आप में हैस्य दही है, तो आपने हाँ क्यों की थी, आप समझ क्यों नहीं की रहे है मैंने आपसे कहा ना कि पूरा इंतिसम था हमारे पास वो रुपे विजय के हाथ से चिन गए अब दो लाक रुपे की रखम कोई कम तो होती नहीं है आप हमारी बजबूरी क्यों नहीं समझ रहे हम थोड़ी चाहें कि हमारी लड़की घर में बैठी रहे शादी के लिए आपको जल्दी थी, इसलिए हमने हाँ कर दी बहुत हो गया आप लोग का यह तमाशा, मैं अभी और इसी वक्त इस संबंद को तोड़ता हूँ ऐसा मत किये, मैं आपके आगे हाँ जोड़ती हूँ नहीं, प्रिटी, नहीं इनके संबंद तोड़ने से मेरी बहन कुवारी नहीं बैठी रहेगी अच्छा हुआ, मुसीबत के वक्त में महता जी की असलियत का पता चल गया कि मैं किस कमीने आदमी के घर अपनी बहन को पहिस राता हूँ सकसे ना जी बहिया, एक दफाव हुजाई यहांसे दफाव हुजाई यहांसे मैं आपको एक मिर्ट परदाश नहीं कर सकता क्या? बढ़ी बहिया, क्या हो रहा है अप्ता? विजू, दोक्तर का बिलाओ बहिया, बहिया सुमन, विजू आया था? नहीं तो कहा चला गया? क्यों क्यों एक? बहुब झाल, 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 झाल. झाल झाल प्रिया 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 प्रिय थे हुआं हुआ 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 है एज्ठ अ अगाँ लिए गुर बना तर झाल झाल प्पिख तो साले को बस मुझे ये बताओ कि उसने अपनी आखों से विजे को देखा या नहीं बिल्कुल देखा के के भाई विजली की कौन वे लपालब चहरा देखा अपने दुलारे भाई का वाव अबुराम वाव तो वो नारू खत्म हो गया जो कभी पैदा ही नहीं हुआ था बस यही चाहत करता था मैं कि प्रोफेसर खुद अपने परवार करते हुए अपने भाई को अपनी आखों से देखे अब अगर विजे जिन्दा बच भी गया तो फासी के फंदे से नहीं बच सकेगा चकर ने फोन करके आपको तुरंद बुलाया था यह फोन खुद चकर ने किया था देखिए आपके खाव से यह तो साफ है कि उस आदमे आप पर बहुत नजदिक सवार किया है कि आप उस आदमे को पैचान सकते हैं क्या हो राइपको यह कुछ बोलनी पा रहे हैं आप कुछ बोलनी पा रहे हैं बोलिए ना दोक्टर, दोक्टर पावे, परिया दोक्टर साब कैसे हैं वो, क्या हुआ उनको, ठेक तो है न वो धबराये नहीं, उस किसम का कोई खत्रा नहीं मगर वो बोल के नहीं पा रहे हैं मिस्टर निर्भय बोलने की ताकत को चुके हैं अबे, देखिए, खून काफी बैजाने की वज़े से दिमाग की प्रोकास एरिया जहां से बोलने की ताकत का नियंत्रन होता है, उस एरिया की ब्लड सप्लाई पंध हो गई है उसी वज़े से उनके साउंड बोक्स पर असर हुआ है और आवाज चले गए मगर सही ट्रीटमेंट देने पर धीरे धीरे ब्लड सप्लाई चालू हो जाएगी और आवाज आ जाएगी मगर कब? टाइम पिरिएट के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता मैं उनसे कब मिल सकता हूँ? फिलहाल उन्हें होश में आने में करीबन चार घंटे लग जाएगे ठीक है वर्मा, आसपास नज़र रखो मैं बाद में आता हूँ के वर्मा आता हूँ लुट अ-ब्या, भाया बाया यह सब साज़शन किसी कि पहले मुझ से जेवर के रुपए चिल लिए गए मैंने बहुत ढूंडा उस आदमी को लेकिन उसका कुछ पता नहीं चला ये बात मैं आपको कैसे बताता घर की इस सदाओ पर लग गई थी शायद उसे बचाने के लिए मैं आपको किसी के सामने सर जुकाना पड़ता मुझे कुछ सुजाई नहीं दे रहा था ऐसे के लिए मैं कुछ भी कर गुजरने को तयार था और किसी ने इनी हालात और बेपसी का फाइदा उठाया तो किसे मेरे हाथों आपको पर्वादेगी खोशिश की किसी दे और मैंने मैंने ये क्या किया अरे पागल दिल छोटा मत कर तेरी भाये की आवाज हमेशे के लिए थोड़ी गई है डॉक्टर ने कहा है देरे देरे आवाज आ जाएगी पापा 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 मैंने मुंबक भी कर लिया है और दुद्धी भी लिया है और मैंने को तंग भी ने करती बूही ने पापा इंसे बात कीजिये ना पापा पापा मैं आटी की हर बात मानों पापा बोलियने पापा बोलियने पापा आप भी बात कीजिये ना ममी पापा के सबसे नाराज है नहीं बैटे प्रवादी नहीं बेटा, तेरे बाबा किसी से नराज नहीं है हमेंसे किसी से भी नराज नहीं है एक बेदर दिने इनकी आवाज छिन ली इसी वज़े से हम सबके आखों में आसु है ए भगवाद, उसे कभे सुकी नहीं रखना जिससे तेरे पापा की आवाज छिने, उसे कभे पुरानी रोशनी में और नई में फर्क इतना है उसे कश्टी नहीं मिलती, इसे साहिल नहीं मिलती एक बार तो साहस के साथ मैं कहूंगा के बहाव भटक सकता है, पहक सकता है, दिशाहीन हो सकता है लेकिन बहाव ही कुछ बदल सकता है, क्रांती ला सकता है, प्राव नहीं अपने जमी अपना आकाश पैदा कर, अपना अलग एक नया इतिहास पैदा कर मांगने से जिन्दगी कब मिलती है दोस्त, अपने हर कदम में एक नया विश्वास पैदा कर कहाँ चलिगे? इसे रख दो इंस्पेक्टर भाटकर बोल रहा हूँ हाँ, इंस्पेक्टर, मैं ठकर, हरिश ठकर बोल रहा हूँ, प्रोफेसर निर्भै सकसेना का दोस्त मिस्टर ठकर, बोलिए, कहां से बोल रहा है आप? इंस्पेक्टर, आप पहले मेरी बात अची तरह सुन लीजे, वरना बोलो किसी भी बात मुझ तक बहुन सकते हैं आप मुझे जल्दी बताइए, बोल कहां से रहा है मैं यहां, अक्सागा माटर से बोल रहा हूँ अद्रे, यस सर, और उन प्रिटोनिंग तेरे को कबर करो अक्सागा मोड़ स्पार्ट करे, चल्दी, यस सर हाँ, बोले मिस्टर टकर इंस्पेक्टर साथ, मुझे धंका के निर्भय को मेरे घर बुलवाने की साज़े से ची गई थी उन लोगे ने मेरे सर पर रखी थी नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता वो दोस्त है, मैं उसे धोका नहीं दे सकता जाल नमबर गुमा 626-3107 और जैसा का है वैसा बोल, नहीं तो तेरा सर हाँ, निर्भय, मैं, मैं ठकर बोल रहाँ खबरा के नहीं, खबरा के नहीं देखो, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है तुम फॉर्डम मेरे घर आजाओ इंस्पेक्टर साब, मैं बड़ी मुश्किल से जान बचा कर भुल रहाँ और आट तर जाल सले को काई में क्या कर रहा हो तुम लोग, क्या कर रहा हो तुम लोग छोड़ो, छोड़ो मुझे हलो, हलो क्या कर प्रप्श कर दोड़ो क्या कर दोड़ो छोड़ो मैं गे लुम क्या, पुलिस, ठीके, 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 क्यों चुपाया ठककर को तुमने, कहां रखा है उसे, कौन ठककर, किसकी बात करे हो तुम, तुम्हारे आदलियों से यहां उठा कर लाए है, तुम ठककर से क्या चाते हो, अच्छा, उसे मेरे आदमी यहां उठा कर लाए है, यहां, तो ठीक है, जा कर ढूड़ लो, जा, मिल गया ठककर, तुम्हारे आदमी ठककर को यहीं लेकर आए है, क्या बक्वास कर रहे हो तुम, यह तो मेरी शराफत है कि मैं तुम्हें यहां अंदर आ ने दिया, और तुम मुझ पर किसी के गिड्नापिंग का बेहुता इल्जाम लगा रहे हो, इसके लिए मैं तुम पर कालू ने खानवाए है, यह इल्जाम तुम पर कुछ गलत नहीं लग रहा है, क्या के, ठककर फोन पर मुझे उस आदमी के बारे में सब कुछ बता रहा था, कभी उसे उठवा लिया गया, वो यही है, इंस्पेक्टर, उसे यही छुपाया गया है, मैंने भी उसे याद ढूंदा है, फिर भी हमें थलाशी का वाररन लेकर यहाँ, तब तक बहुत देर हो जाएगी, ठककर को मार दिया जाएगा, और इस का महीने का चेरा कभी बेन अकाब नहीं होगा। देखो, मैं इंस्पेक्टर का लिहास कर रहा हूँ, बर्ना.. बर्ना, बर्ना, जिह चाएगा तू। यह थरीका ठीक नहीं इने इंसिताभणे जाएग, बऍ라고요 आपने काईदे और नियमो की बेडिया बेन रखी हैं और जुर्म सरयाम सडकों पर नंगा नाच रहा है केके ठककर अगर जिन्दा नहीं मिला तो तेरी करदन कानूनी फंदे की पकड में नहीं मेरे पंजो की पकड में होगी मैं तुझे पर बात करतूंगा बहुत गैरी दोस्ती है उस प्रफेसर से दोस्ती पुर्बानी चाहते है और और अप आप आप क्या प्रोफेसर बहुत तरस आता है तेरी इस हालत पर मगर क्या करो तेरी जबान सच्चाई का जहर कुछ ज्यादा ही उगलती है आज तेरी बीवी अचानक तक्रा गई तेरे साथ फेरे लेने की सजा काट रही है बेचारे अरे तू तो तूटे फूटे फर्नीचर की तरह घर के किसी कोने में पड़ा होगा उस बेचारी का खयाल कौन रखता होगा कौन है भाईया लाइए फोन दीजे मुझे भाईया प्लीज मुझे बात करने दीजे हलो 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 कौन था आपने मुझे बात क्यों नी करने दी जब आप बोल नहीं सकते तो फोन के उठाते आप मैंने पहले भी जब आप से कहा है कि विजू क्यों इनके मन को ठेज पहुंचाई क्यों पहले पहले भगवान ने इती बड़ी सजा दे रखी इनको विजय आज तो मुझे से मिलने के वजह पूछ रहे हो अनी मैं एक ऐसी जगा पर खड़ा हूँ जहां से कोई रास्ता सुझाई नहीं दे रहा तुम्हारा दुख परेशानी क्या मुझे से अलग है विजय मैं तुम्हें तुम्हारे किसी रिष्टे या फर से अलग नहीं करना चाहती मगर मेरे सिने में भी एक दिल है विजय जो प्यार चाहता है खुश्या चाहता है विजय आज मेरे जनम दिन पर उसको रहट का एक तौफा ही दे दिया होता हनी मैं मानती हूं कि प्यार ही सब कुछ नहीं होता लेकिन जिंदगी में प्यार की जगा क्या है ये भी तो मैंने तुम ही से सीखा है विजय लेकिन हनी तुम समझने की कुछ अरे ना कुछ आगे ना कुछ पीछे प्यार ही प्यार गजन के नीचे अरे सुनो बेदर्दी बेदर्द सया हात पकड़कर छोड़ दी बैया आये छोड़ दी बैया सुनो बेदर्दी बेदर्द सया ये प्यार क्याने तुम क्या जाने सुनो बेदर्दी बेदर्द सया ये प्यार क्याने तुम क्या जाने सुनो बेदर्दी बेदर्द सया सुनो बेदर्द सया बेदर्द सया बिंदिया ना कच्रा, बंगन ना कच्रा मेरे लिए तू आपसु बुलाया कादे के ये थे दोने हजारों कोई भी वागा याद ना आया ऐसे अचानक ना तूने कर दे तू बेदर्दे, बेदर्द सया ये प्यार क्या है, तू क्या जाने आये न बहुत अच्छा गाती या छोड़ दे तू अधुनिया के रस में या तोड़ दे तू दे के असमें आगे नंकर है तेरी मर्दी सुंखो बेदर्दे, बेदर्द सया ये प्यार क्या है, तू क्या जाने सुंखो बेदर्दे, बेदर्द सया हानी, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, बहुत प्यार सबने मैंने भी देख डाले बहुत तुम्हारे लिए हर मुश्किल, हर ताकत से लड़ने का होसला था मुझ में लेकिन तक्तिर ने मेरे साथ भयानक मजाग खेला है आज जो कुछ भी भाईया गेसाथ हुआ, उसका से बेदार मैं हूँ भाईया की जानने की कोशिश मैंने ही की, मैंने ही उने चाकु मारा था विजय, क्या कह रहे हो तुम मुझे? ये सब मुझ से धोके से कराया गया था मेरी, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा विजय समझ में तो मेरे भी कुछ नहीं आ रहा पता नहीं किस ने बाबुराम को हथ्यार बना कर इस्तमाल किया मेरे भाई केके की तुम्हारे भाईया के साथ कोई पुरानी दुश्मनी है उसने मुझे धंकाया था और तुम्हारे साथ रिष्टा काटने के लिए भी कहा था इस साज़श के पीछे किसी का भी हाथ हो हनी उसके चेहरे पर नकाब सिर्थ तब तक है जब तक भाबूराविया ठककर मुझे नहीं मिल जाते ठककर न मुझे फोन पर सब कुछ बता दिया था इससे पहले के पोलीस हिफाज़द के लिए भाप पहुचती उसे उठा लिया गया अब तक उसका कुछ पता नहीं चला आप मुझे लिखियत में अपना बयान दीजिए कि केके के साथ आपकी पुरानी दुश्मनी है उसी ने आपको जान से मानने की कोशिश की देखिया आपके बहां के बाद यह मुझे कैसी तुश्मनी है आपकी केके के साथ बोलिए भाया देखिये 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 मिसरी दुश्मनी देखिये आप इने समचाईए केके शहर का बहुत बढ़ा आदम है उपर तक महुचे, ठीक से बुद और गवान ने मिलने के वज़े से आज तक पुलीस सबचता रहा है इनके बैयन देने से, हम उसके खिलाफ कुछ एक्षिन ले सकते है फ्लीज बैया, आप बताते हैं क्यों नहीं क्या दुश्मनी है आपकी केके के साथ बोलिये भहिया बोलो भावी तो यह सब उसी का किया धरा है इतना सब कुछ बरदाश्ट किये बैठे हैं आप उससे भी नहीं कहा आपने भावी हुआ क्या है, मुझे कुछ बताते क्यों नहीं मैं बताती हूँ मुझे बोलने दीजिए यह उन दिनों की बात है जब तेरे भहिया पुना के बी-म कॉलेज में थे मताया सब, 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 सब न समननन लुमान से बातरा हुआं! जहीड हूं रिए रजहा है रलोग इड्रा़ के लिए जाकेशा है गर्ट लूर। जुग्जिश दिकार चल डुग्या इंस्पेक्टर साब यह देखिए कुछ नशा करता था है? चरस, smack इंस्पेक्टर कतल हुआ है इसका जरा आंखों से काला चश्मा निकालिए कन्या ने खुन किया है इसका उसने सरे आम कॉलिज में क्या गुंडा था है? काम करता था कन्या के साथ इंस्पेक्टर इस लड़के ने पुलिस की मदद की थी ड्रग्स के बहुत बड़े स्टॉक के बारे में इन्फरमेशन दी थी इसने और वो लगव रुपय का जहर जो पुलिस ने पकड़ा था उसी कन्या का था आप जरा इधर आई बड़ा जिद्धी टीचर है समझने की कुशिशी नहीं करता जरा सूचिए इस केस को उच्छाला तो आपके कोलिज की बद्नामी होगी इस लड़के का नाम क्या है? अखिल कन्या कोन है? गुंडा क्या करता है? ड्रग का कारोबार ये लड़का कोन है? बीम कॉलेज का स्टूडेट फिर प्रेस ट्रग लोग कन्या अखिल आपके कॉलेज को बढ़ी शोहरत मिलेगी मगर इंस्पेक्टर सोचिए, सोचिए सोचना है क्या इंस्पेक्टर साब रेपोर्ट लिखिए इस लगके का हून हुआ है मैं चश्मन दीद गवाँ हूँ पुलिस स्टेशन चलिए हर चीज कानून से होगी न चलिए चलिए देखे मिस्टर सकसना मैं आपके भले के लिए कह रहा हूँ अरे कतल की गवाई देने से जिंदगी उलट पुलट हो जाती है अरे इससे सीधा सा एक्सिदेंट का केस बना करा है एक पुलिस ओफिसर कतल को एक्सिदेंट बना देना चाहता है बड़ी अच्छी ड्यूटी कर रहे हैं आप ये कुरसी और ये वर्दी क्या जज रही है आप पे इंस्पेक्टर आप जैसों को देखकर अपने देश के दुरभागये पर तरस आता है देखे मिस्टर सक्षना दिखाईए मत लिखिए मैंने अखिल मिश्रा का कतल होते हुए अपनी आखों से देखा है और खुनी इस शहर का नामी गुंडा कन्या है लिखिए मैंने उसके साथ हाता पाई भी किये लेजिए दस्तकत कीजिए मगर लगता है आप कन्या को ठीक से जानते नहीं है वो आज तक किसी मामले में अंदर नहीं आया कन्या का ये रेकॉर्ड बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है न आपको इंस्पेक्टर ये मामला कन्या के साथ साथ आपको भी भारी पड़ेगा तुम जैसे लोग हम जैसो का कुछ नहीं बगाड सकते मास्टर तेरे पाउं के नीचे कोई जमीन नहीं कमाल ये है के फिर भी तुझे यकीन नहीं धानेदाल लिट्रूचर का लेक्चरार इतना बहादूर होगा ये पहली दाफा देखा है मैंने समाज के बुरे लोगों के खिलाफ इनके अंदर तो तेजा भरा हुआ है भावी हाँ भावी नहीं दीदी दीदी क्यों इसलिए कि इतनी खुब्सूरत पत्मी सब की दीदी होनी चाहिए स्वाए आपके कल प्रीदी से राखी बनवाले मैं आप कहें तो मेरे खिलाफ बयार देता है स्वाइ आपˇ। आप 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 स्वाइ आप आप ó Church य्दिस प्रोफेसर यह तुने छिक नहीं क्या प्रोफेसर मुझे बाहर आने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा जिस दिन मैं पाहर है न उस दिन मैं तेरी सारी रेकरी निकाल दूगा अब अगर एक भी लवज निकाला तो तू अदालत में अपनी गवाही देने के भी काबिल नहीं रहेगा क्या रहे सब क्या रहे ये तुम्हारा काम कर रहा हूं इंस्पेक्टर वो रहा कन्या अखिल मिश्रा का खुनी हाँ मगर तुम ये सब कर रहे हो इसका मतला समझते हो समझता हूं इंस्पेक्टर समझता हूं और तुम्हारा काम काज भी अच्छी तरह समझ गया हूं मैं मेरी रिपोर्ट के बाद बजाए इसे गिर्फतार करने के तुमने इसे आगाह कर दिया और इसने मेरे ही घर पे मुझ में हमला किया किसी ने देखा आसपड़ उसका कोई गवा जी हां ये सब मेरी मौजूद्गी में हुआ है इन्सपेक्टर आप हमेशे कोई न अकोई भाना खोशते रहते हैं इसे बचाने का ये सबाब भाशन कानून को हाथ में लेकर ही यह पाया है मैंने कानून को ऐसे हाथों में दिया ही क्यों गया जो हाथ चूडिया पहनने के भी लायक नहीं है देखो सक्सिना, दिखाईए नहीं, सुनिये, अपराधी आ चुका है सलाखों के पीछे, ये, इसने इस शहर में तवाही का तंडव मचाय हुआ है, जीना मोहाल हो गया शरीफ लोगों का इस शहर में, जहर उतार रहा है समाज की नसों में, ये, ये आदमी, अच्छा, तो अपने बचे कुछे जमीर को ठटोलो, और कानून की फकड को इतना धीला मत छोड़ो, के इंसाफ के लिए इसे कोई भी अपने हाथों में ले सके मैंने सोचा था, शायद कनिया का मनुसाया हमारे खुशों के घर उंदर पर नहीं पड़ेगा पर मुझे क्या पता था इतनी बड़ी बात आप लोगों ने चुपाई मुझ से, क्यों भाईया, क्यों भावी, अगर मुझे यह सब पता होता, तो भाईया की यह हालत ना होती यह सब छुपाने की भूल आपने की और सजा मैंने पाई विजू हाँ भावी मुझे धोके से इस चाल में भचाया गया भाईया को अज जाने में चाकू मैंने ही मारा था तूने? भावी, रुपह चोरी हो जाने के बाद मुझे यह लगा कि भाईया को किसी के सामने मदद के लिए हाथ पहलाना पड़ेगा तो मैंने बाबुराम के कहने पर रुप्यों के लिए किसी को मारने का काम ले लिया उस कभीने ने उस कविने ने मेरे हातों भहिया को मार देने की साथिष की कितरा बड़ा पाप हुआ मुझसे भावी मैंने कितनी बेदर्दी से भहिया को चाकू मारा मुझे बाफ कर दो भावी मुझे बाफ कर दो नहीं विजू दोशी तु नहीं है बूल से तुने जिस सुहाग को छिनने की कोशिश की, वो मेरा है, है ना? मैंने तुझे माफ कर दिया, और और प्राश्चित से पाप धुल जाते हैं बाबी, मैं उसे बरबाद कर दूँगा, मैं उसे इस कुना की बहुत बड़ी सजा दूँगा जिस तरह मैं अपने अंदर के तुफान को नहीं रोक सकता, उसी तरह आप भी मुझे नहीं रोक सकते अब ये तुफान दुश्मनों की दुनिया को उजाड़ कर ही थमेगा विजू ए, खुले वे अपने भाई लगता है आज कल तेरे को विजे से बहुत डर लगता है ए, क्या ब करे, मैं डरता हूँ उस से ने, भाई तु दरा ना है मेरको, तु तरा ना है मेरको मैं नहीं दराता भाई ए, चुबह वे, वो खेकें भाईने यहां अंदर का काम दिया इसलिए, वरना अपना गर बाहर होता ना, तुस्विजे को सलब दारे ए विजे के-के-के, चुहो की तरह चुपके बैढ़ा यहा, बोल, बोल के-के का है इसलिए मेरे को निवालू बोल, के-के का है वो, दर्या किनाने वाली सिमेट वैक्टरी में मुल्या, हाँ भए, मुल्या अरे यार, कहा नहीं डुझना तुझे? क्यों? क्यों? क्योंकि तेरी मुश्किलों में हम भी तेरे साथ हैं इसकी कोई जरूरत नहीं कैसा बात करता है रे तु यह जंग सिर्फ मेरी अपनी है, सिर्फ मेरी और इस जंग में मैं अपने दोस्तों की खुरवानी नहीं दे सकता वीजे, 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 कहाँ जा रहे हो तुम? मेरा भाई वो, वो इंसन ही वीजे, वो हैवान हैवान तुम कुछ हो गया तुमिजे, तुम कुछ निप लिए शहर चोड़के चले जा वीजे तुमने ठीक ही कहा के वो हैवान है, उसकी मौत मेरी है भया नहीं भया, भया नहीं चोड़ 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 करी फची मारे Alesta जया जो! जया वो, जया नहीं खू़के ! मारे व्ष्चज कंसरो के क्रावची मारे उन्लंतर मेरे मेरे मौत्र मनारे प змसे चलें जया अंसे ताğर फक्षашा चոड़ चोड़ उन्दरोग बाबुराम, शाले नारू को यह और नहीं, तु ही है! बाइया, बाइया नहीं बाइया, बाइया, छोड़ तो गया तेरे नाटक, बाइया! तु क्ये को निचा दिखाना चाती है, मुझे, अरे तेरे भाई की जिन्दिगी हो, जिसने बेसरा कर दिया, तुसी के भाई के साथ अपनी जिन्दिगी के तार चोड़ना चाती है, अपनी शिकस के रास्ते में आने वाले हर्तार को मैं काट देता हूँ! हलो? के के बोल रहा हूँ? किसी भी खुबसूरत चीज को बुरी खबर देना कुछ ठीक नहीं लगता, खेर, तुम्हारा लाडला देवर विजय, जिंदगी और मौत के बीच जूज रहा है विचारा, नहीं, क्या हो मेरी मिजी को? हलो? वो कुलाबा के पुराने कार खाने में अंतिम सांसे गिन रहा हैं अपने पती से काओ कि अपनी तूटी फूटी आवाज में उसे लोरियां सुनाए ताकि वो चैन से सो सके शुमर, हम अभी आ रहे हैं जंगेज, मेरी बात सब विचू! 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 भाया, आप! विचू! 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 देखें, किसी भी तरह का तनाव आपको ज्यादा नुक्सान पहुचा सकता है अगर आप अपने दिमाग पर ज्यादा बोश जालेंगे तो फिर ट्रीटमेंट का कुछ फाइदा नहीं होगा विचू! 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 मुली... विचू! मुली साहं ता कुछ नहीं बगा ने भाय्दाब ज्या? विचू! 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 वै। नहीं होगा! तुष्मनों कि तबाई अभी देखनी है विजू, यह लडा, यह लडाई अभी लन्नी है सुनी, कहा जा रहे हैं? विजू? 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 झाल झाल खुझाओ झाल झाल! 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 बाइगल! तेरा सर्वनाश हम दो भाईयों के हाथों ही लिखा है इसकी आवास? मने कहा था बेवसी का बिगणा रूप बहुत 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 होता है अब तेरी ये गुंडा ताकत हमारा मुकाबला नहीं कर सकते जंगेज, इसे भी पडेल की तरह खत्म कर दो जंगेज! बाल टाल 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 वाल हाओ इस एाओ ओर थन्यार नजटब फट इचर इचा है इचर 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 प्यार इंग झाल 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 झाल